याल दोस्तों वेल्कम बेक टू दे चैनल तो आज है मिंद्रापूरम के यानी स्पे यहां का एक्स्प्लोर करता है चल्ड़ तो बाहर के सिटिंग यह रही उसके बाद अंदर भी हमारा काक्वी स्पेस है स्टार्टिंग में ही बार काउंटर है आपकी और इस सब के लिए हो जाएगा और काफे सटेंगा और यहां म्यूजिक भी होता है लाइव म्यूजिक भी होती है गेट आपको एक बार कंफर्म करके इनका बताते हैं आप एम्बियंस काफे ही अच्छा है म्यूजिक कर लाइब म्यूजिक होती है किस दर सिर्फ सटेड़े विकांड पर लाइब म्यूजिक उसलिए और टोटल शिटिंग आपको मुझे लग रहा सौ से जाधा है यह जाजार में ये आपकर पूरा है आपका पार्टी हाल ही अ तो मेन्यू देख लिए और हमने ओडर किया है अफगानी चिकन बेच ब्लैटर और यह दोनों के बाद ड्रिंग्स पर जाएंगे ड्रिंग्स अले भाई आज पूछेंगे क्या बेस्ट है वह ड्रिंग्स बनवाएंगे और फिर देखते हैं मैंकोर्स में कुछ खाएंगे बि भी जो पसंद है वही घानी चाहिए तो हमारे साथ सेफ का सेफ यह प्लैटर फ्रेस ही लगता है हमारा पहले से कुछ नहीं रहता है जैसे आपने यह जोब देख सकते हैं सीख हमारा लग चुका है मस्रूम लग चुका है पनीर बगर लग चुका है पस तंदूर में जाना ह तो सारा प्लैटर फ्रेस वगएर लगता है हमारा और अफगानी का भी है अभी अफगानी के जब यह सीक में लगाएंगे तो इसके भी आपको रिप्रेसल लिखाते है तो यूज के बाद यह प्रोपर टैक करके लग दिया जाता है फ्रेजर में क्लिननेस पूरी है हम भी कैफ में को किचन में एंट्री विदाउट कैफ की होगी नहीं तो यह हमारा अफगानी रेड़ी है अब यह तंदूर में जा रहा है सिक में अल्रेडी लग चुका है तल हुग तंदूर होने में से अब कितना टाइम लगता इसको आठ से दस मिनिट में यह रेड़ी हो जाएगा फिर इसकी प्लेटिंग आपको दिखाते हैं तो यह अब हमारी अफगानी की प्लेटिंग हो रही है तो इसस देख सकते हैं आप काफी ही पड़ा है आप लगवाया है मैंने क्योंकि फूट बेस्टिंग नहीं कर दी है हमें कर दिस्टा कर दो है तो आच चुका है अफगानी हमारा है तो अफगानी जितनी देखने में टेंपिंग लग रही थी इतनी खाने में भी है क्रीम बहुत अच्छा है अच्छा से कुख धुवा हुआ है और एस टेस्ट ना रेयर ही मिलती है आपको कहीं कहीं जग उन्य geçमेंडर फैस्ञा को कहीं जगा ही मिलेगी ऑसे टेस्ञा तो अफगानी रिकमेंडेड है विऍश प्लटतर है आता है तो बताते हैं उसका टेस्ट ऐसा है तो ये आख बाल हमारा वेजक पलायकर मासालों दिल्जफ़िक है Grandma यह नॉर्मा पन्तिका और इसके फोदिना में एक ख्लेवर के अपको पने टिका मिलेंगे अचारी नॉर्मल मलाई वाले और फोदिना उसके अदिए अलू इस्टफ है मश्रूम है और बेसित कबार शीक है ठैंक यूपिया अब टेस्ट करते हैं प्लैटर हमारा अब बनीद्व अच्छा है अब खुदिना आपको प्रिल होगी यह मसाला वाला जो प्याज होता है न सबसे अच्छा होता है अब इसे रोटी के पर साथ था सकते हैं नमक थोड़ा ज्यादा है यहां मश्रूम ट्रेगर तो मेरी फैबरेट भी तो अब ट्रिंग्स हो जाए थोड़ा तो अब यह प्रिंग्स में आप बताएं कोई दो चीज रिकमेंड करें और वह बनाएं और हमें दिखाएं कि क्या पिलाएंगे बताएं पहला तुम आप क्रीमी गुबरेंट बनाएं ठीक है और और एक रोजन हिरास तक इस्टोगरी ठीक है भी आप यूज होता है रोस पेटल है क्या हिए प्लावर एड़िवल प्लावर कॉपी बगर भी है यहां और यह नोन आल्कोहली का ना ना आलकोहलीका यह है हमाल मुक्रीम दाएंगा लागा यह हमाल गुष्ट कर अभिल किलका प्रादी कान घड़ादी एलादी हाँ करंपे साइछ bile वे क्लिड़ा है कोकोनट चंग दल गई है सिर्फ के बाद तो सारी चीजे कोकोनट की ही है कोकोनट वाले कोकोनट शेर्प कोकोनट चंग और मिल्क आख तो पुष सुगर से रखे रिंगा एंगा ओके तो ये अच्छुक है हमारा कोकोनेट वाला तो यार ये कोकोनेट है की रिंग मैं पेली बार पेर हूँ अब बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे अच्छा एक ड्रिंक और हो पहले आप उसकी मेकिंग दिखाते है तर वह बतातें आपको कासा क्या नाम बतायाता इसका अदो आपना साथ प्रोजन होस का श्टवे रिवाला एश्टवे रिवाला अच्छा जान आप अच्छा अच्छा अर्ख जालिज को छैना ए OFF रेन प्रेटory रेनी स्टोबी कर्स रेनी स्टेडरी मुश करो राम धी लूज साइध अब ब्लेंड करें तोड़ा थिक बनता है यह न थोड़ा थिक दिए आइस कुप तो यह तो मैंन व्लॉग के लिए इंस्टा वाले तो सारा वो एक मिनेट में सब कुछ आपाता है तो यह स्टाबरी वाला भी हमने ट्राइ किया और यह भी कापी अच्छा रहा पर दोनों के कंपेरिजन है मुझे वह कोकोनेट वाला थोड़ा सा लग लगा क्योंकि पहले कभी पिया नहीं है साथ मैंने इसलिए तो अभी हमारा मैंकोर्स आगिया है बिरियानी और यह हंडी वाला वी स्टाट क्या आप लोग यह से यह हमारी दम बिरियानी है दम बिरियानी यह तंदूर में रखके दम लगाए जाता है अच्छा ओक्छा ओक्छा तंदूर में दम लगे है हंडी में अफसर करेंग भी यह हमें करने नौन वेजिबल वाया है चिकन इसमें आपका चिकन है मटन है और वेज भी है यह सब्सक्राइब वेज में क्या मिक्स है या कुछ सोया हुआ यह सब्सक्राइब मिक्स वेजिट अब लगे शलो तब बिर्याने ट्राइब किया जाए इसे लग रहा है चावल कौन सा है पता नहीं और अच्छा है चावल अच्छा है तो यह अब हमारा आगिया है डेजर्ट जिसमें है ब्राउनी विक आइस क्रीम थाइंक्यू सो मज़ लिए एक और डेजर्ट हमारा केसर फिरनी थाइंक्यू विए मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है यह है मस्ट मज़ा आ रहा है तो इंद्रापुरम वासियों यह गाजियाबाद वासियों यहां जरूर आए आप पाटी भी कर सकते हैं किटी पाटी बड़े पाटी कुछ भी कर सकते हैं फैमिली डिनर के लिए कपड़ डिनर के लिए जैसे आपके पास सुविधा उपलब दो जो भी चीच चाहिए उसके लिए आप यहां जरूर आए वालेट पैरकिंग है गाड़े की भी टंसर नहीं लेना कि गाड़े कहां खड़ी करनी है आपको जगह बहुत ही अच्छा है हैं एक बार जरूर तरह करें तो थैंक यजिए सो मच बेढ़र या कर तैंक यूफ को वोड़ीयो अच्छा लगा होगा एक प्रैंक यूफ चैनल के साथ बने रहें लाइक करें सब्स्क्राइब करें जिटाबी मंगाते हैं और वैलोट पार्किंग उपलॉख्ट थेंको